गुद मॉर्णिंग फ्रेंज मिट्रो पाथ अग्यार उन्ट अने फकीर नो आपने अभ्यास करता हता थोड़ाक पाथ नाभ्ये अभ्यास करियो आपने या बाथ मा जोयो के फकीर नी बात पर वेपारी विश्वास करतो नथी और तेने राजा बासे लई जाए छी राजा पर तेनी बात समझता नथी और तेनी सजा करवानों हुकम करे छी तमने आपाथ मा समझाए गए होया से आटलू हवे आपने जो ये कि फकीर नी सजा थाई छी कि नथी थती तमे जाणा माते उच्छूक छो ने ओके तो चालो आपाथ ने आपने समझी पाथ अग्यार उट अने फकीर बालडोस्टू आपने राजा अए तेने सखत सिक्षा करवानों हुकम करे त्या शूटी आपने पाथ समझे होत्ता हवे आपने आगर समझी राजा अनों हुकम सांब्री फकीर बोल्या राजा जी रहिम करीने पहला मरी वाद सांब्रो रहिम मितले डया डया खावानों कहे छे फकीर खरी खर में उट जोयू न थी वात एम छे कि हूँ वनवगडामा कितला या वरस्थी रहों छू मने बद्धू अवलोकन करी नी जुवाणी टेव छे फकीरसू कहे छे के हूँ कितला ये वरस्थी आ जंगलमा रहू छू इतले मने डरीकवस्तूने अउवलोकन करवानी अउलोकन करवात लेके जिन्वद थी डरीकवस्तूने जोव तो तीनी मने आदत छे आजे सवारी ज्यारे हूं वगडामा जतो हतो त्यारे में जमेन उपर उन्त ना पगला जोया परन्तु तेनी शाथे मानस ना पगला न हता ते उपर थी में मान्यूं के ते उन्त तेना मालिक पाजे थी छुटू पड़ी गएलू होवो जोईये फकिर केटलू सरस अवलोकन करे छे के मात्र उन्त ना ज पगला जे तेनी साथे मानस ना पगला न थी एटले के तेना मालिक न पगला न थी एटले उन्त एकलूज होवो जोई पगला ना मार्गनी एक बाजुए ज़ड ना पांडडा करडेला हता ते पर्थी में मान्यों के उन्त एक आखे काणू होवो जोईये फकिरे उन्त काणू होवो जोईये एवो अनुमान के वे ते लगावियो उन्त ने एक कज आखेरी देखातो होतो एटले पगला ना मार्गनी जे बाजुए ज़ड हता ए ज़ड ना पांडडा करडेला हता ते पर्थी मान्यों के उन्त एक आखे काणू होवो जोईये तेना पगला मान्यों एक बाजुए पगलू जरा ओचो रेखातो हतो ते उपर्थी में धार्यों के टे एक पगे खोडू हसे तेन जे पांडड़ा करडेला हता ते पांडड़ानों वचमानों भाग लटक्तो रई गयो हतो ते पर्थी में मान्यों के टेना आगलो एक डाद पड़ी गयो हसे तो फकीरी सा उपधी मानियो कि उटनो आगलो एक दाट पड़ी गयो हशे इचारो उटे जी पांदला करड़ी हाता एप पांदलानो आजु बजनो भाग खवाई गयो हतो अने वच्वानो भाग लतकतो रही गयो हतो अने ते उपर्थी फकीरे अनुमान लगावियो कि उटनो आगलो एक दाट पड़ी गयो हशे तेना मार्ग नी एक बाजुए गयो बेराइला हता अने वीजी बाजुए माखियो बढ़ बढ़ती हती ए उपर्थी में अनुमान करियों के टे उँटनी एक बाजुए गाउं लाध्या हसे औने बीजी बाजुए मदलाध्यू हसे अनुमान करूँ अटले के पोटानी बुद्धी थी विचार हूँ तो फकेरे सा उपर थी अनुमानला कर्यू के उठनी एक बाजुए गं हसे औने बीजी बाजुए मर्डलाटियू हसे फकीरे उटना मार्ग नी एक बाजुए गउँ वेराईला जोया अने बीजी बाजुए तेने गणी बदी माख्योंने बण बढती जोय अने तेना उपर थी टेमने अनुमान लगावियू के उटनी एक बाजुए गउँ लाट्या हसे अने बिजी बाजुये मदलाट्यू हशे। कोई मानस तेनी उपर बैठू होई तो गउं के मद नीचे पडवा न दे। ए उपर थी मैं माने लिदू कि टे उट एकलू तेना धही पासे थी ना थू छे। जो उटनी साथे तेनो माली खोई तो ते पोटाना गउं अने मद नीचे पडवा दे ना पडवा दे ते पोटानो नुक्सान ना करे। ठोड़े दूर जता आ वेपारी मने सामे मल्यो अने उट विसे पुछवा लाग्यों। में तेने उपर प्रमाणे उटनो वणन कई हूं। ते उपर थी तेने लाग्यूं के तेनो उट में जोयू छे। पन जवेरातनी लालाची हूं तेने बतावतो न थी। परन्तु राजाजी हूं साच्यों कहूं छूं के में उट जोयू पर न थी। के संटाडियू पर न थी। तो फकीर पोटानी अवलोकन करवानी आदतनी कारणे आरिते उटनू वणन करे छे। अने वेपारी एउ समझे छे के माल लेवानी लालाचीनी कारणे फकीर उटनी बतावतो न थी। पन्ते राजाजीने कहे छे के हूं साचू कहूं छूं में उटनी संटाडियू पर न थी। अने जोयू पर न थी। राजानी आ सामडीने खात्री थाई के फकीरे खरेकर उट जोयू न थी के संताडियू न थी। तेने उट विसे जे कई हूं ते अवलोकन करवानी ते उपर थीज कई हूं हतूं। राजा ए फकीरने इनाम आपी छोड़ी मुक्वानों हुकम कर्यों। अने तेनी अवलोकन सकतीना खुब वखाण करिया। राजाने हवे खरेकर समझाए गयो छे। तेने खात्री थाई गय छे। के फकीरे उट जोयू पर न थी। अने संताल्यू पर न थे। आतो तेनी अवलोकन करवानी आदातने कारणे तेने वणन कर्यों छे। ए ते राजा फकीरनी वात मानी जाई छे। अने तेने इनाम आपी ने छोड़ी मुक्वानों हुकम करे छे। अने एने जे अवलोकन कर्यों। ए अवलोकन सकती ना पाण टे खुबच हुआ खाण करे छे विट्याथी मिट्रो आशा राखो छू के तमने आ पात मा समझान पड़ीज गई हसे बरावने मिट्रो आ पात नो वांचन तमारे बेठी ट्रोंडवार करवानू रेशे ओके तो चालो मिट्रो हवे हुरा चालाई वारी मरीश आवजू